बारत और उस्ट्रेलिया के बीच खेले गए दूसरे वंडे में टिम इंडिया को एक शानदार जीत मिली जियां इस जीत के सुत्रदार रहे टिम इंडिया के कप्तान विराट कोहली और टिम इंडिया के विकेट कीपर बल्लेबास महेंदर सिंग दोनी जी आपको बता दें कि दोनी ने एक बार फिर फॉर्म में वापसी की और बता दिया कि क्यों उन्हें दुनिया का बेस्ट फिनिशर कहा जाता है साल 2018 की कड़वी आदो को छोड़ कर दोनी ने साल 2019 की शुरुआत अच्छी की है पहले मैच में भी उन्होंने अर्चा तक जड़ा और दूसरे बंडे में टीम इंडिया को जीच दिला दी वो भी सौक ये उपर की स्ट्राइक रेट से लेकिन इस पारी में महेंदर सिंग दोनी ने दो ही चखके जड़े थे कोई हरान था कि आखिर दोनी इस उम्र में सुर्फ दो चखके जड़का रच्छा तक कैसे बना सकते हैं दोनी ने जादा तर दो और जादा तर तीन रन भी मैदान पर लिये इसके बाद दोनी बीच में मैदान पर जम कर खासते हुए भी नजर आया उनको कुछ क्रैंप्स भी था ऐसा दिनेश कार्थिक ने बताया अला कि दोनी जब मैदान पर गिर पड़े तिम इंडिया को बहुत बड़ा जटका लग सकता था क्योंकि अगर दोनी बाहर बैटते मैच से तो फिर दिक्कत हो जाती और शायद वो कंडिशन नहीं थी दोनी के बाहर चाने की लेकिन महिंदर सिख दोनी ने अपने जजबा नहीं खोया और मैदान पर डटे रहे हाला कि लिक्विट्स वगेर उन्होंने लिये लेकिन कहीं न कहीं दोनी की उम्र अब साफ तोर पर दिखाई पड़ रही है लेकिन उनके फिटनेस का कोई जवाब नहीं है नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स डेस से अब इलाश पांडे की रिपोर्ट